हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel car देख लो। मैं वापस आ चुका हूं मारुति सुजुकी अरीना हजारीबाग के शोरूम में, जो कि झारखंड में अवेलेबल है। और इस शोरूम से मैं जिस गाड़ी की वीडियो बनाने जा रहा हूं, फ्रंट में आप देख पा रहे होंगे भाई, ये रही मारुति wagon r की VXI, जो कि यहाँ पे CNG के साथ लगी हुई है। बेसिकली व्हाइट कलर के साथ जो इसकी wagon r की लुक है वो काफ़ी अच्छी लगती है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो आज इस वीडियो में मैं इसकी सारी फीचर्स कवर करके बताऊँगा, साथ में CNG में आपको माइलेज क्या मिलने वाली है, इसकी प्राइस क्या होने वाली है। यहाँ पे इस गाड़ी में सेफ्टी और गाड़ी के लुक को एनहांस करने के लिए कुछ एसेसरीज भी लगी हुई है, जो चीज़ मैं आपको आगे कवर करके बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहे। और भाई वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके जरूर जाना। अब सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि मारुति wagon r लेने का प्लान करेंगे तो यहाँ पे दो इंजन ऑप्शन होने वाली है। नीचे की वेरिएंट LXI या VXI में जाते हैं तो यहाँ पे 1 लीटर 1000 सीसी की इंजन आपको मिलती है, जहाँ पे पेट्रोल में तो माइलेज आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और भाई CNG आपको इसी वेरिएंट में मिलने वाली है। अपर के वेरिएंट में जाओगे तो वहाँ पे ओनली पेट्रोल मॉडल आपको मिलती है, जो कि ZXI और ZXi plus में वहाँ पे आपको देखने को 1.2 लीटर 1200 सीसी की इंजन मिलती है। अब बात कर लेंगे इस गाड़ी की कलर ऑप्शन की, तो VXI में ये सारे कलर आप जो डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपको मिलने वाली है। अब बिना देर के हुए चलते इस गाड़ी के फ्रंट के प्रोफाइल में और इसकी फीचर्स को स्टार्ट करेंगे गाड़ी के फ्रंट से। देखो भाई आ चुके हैं अब गाड़ी के फ्रंट में, तो सबसे पहले चलेंगे गाड़ी के लाइट के सेटअप में। तो यहाँ पे VXI में रिफ्लेक्टर बेस्ड हेलोजन बल्ब आपको मिलने वाली है। हाई बीम लो बीम की प्लेसिंग यहीं पे होती है। टर्न इंडिकेटर आप देख पा रहे होंगे। इसकी जो प्रोफाइल है लाइटिंग की, ये काफ़ी अच्छी यूनिक डिजाइन के साथ दी जाती है। अब गाड़ी के फ्रंट के ग्रिल में आते हैं तो काफ़ी अच्छी क्रोम फिनिशिंग के साथ ये देखने को मिलने वाली है। बीच में साथ में कंपनी की लोगो। गाड़ी की लोअर रेडिएटर ग्रिल की बात की जाए तो इसकी भी डिजाइनिंग यहाँ पे स्टैंडर्ड रखी गई है और साथ में इसकी जो स्किड प्लेट है वो ब्लैकआउट के साथ मिलती है। गाड़ी को इमरजेंसी केसेस पे अगर फ्रंट से टो करनी है तो यहाँ पे आपको राउंड शेप में टोइंग हुक मिलती है। और मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि यहाँ पे कुछ एसेसरीज भी लगी हुई है, तो सेफ्टी के तौर पे यहाँ पे फॉग लैम्प एसेसरीज की पार्ट होने वाली है। अब बात करते हैं गाड़ी की अपर के बॉनेट की डिजाइनिंग की, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी कर्व डिजाइनिंग के साथ ये होने वाली है, जो कि गाड़ी को आगे से एरोडायनेमिक बना के रखती है और इसकी लुक भी काफ़ी एनहांस होने वाली है। और एक चीज़ याद रखना कि जब भी आप कोई भी CNG variant लोगे तो फ्रंट के विंडशील्ड में और पीछे के विंडशील्ड में यहाँ पे CNG की स्टिकर्स आपको मिलती है, ताकि ये कंफर्म हो सके कि ये गाड़ी जो है वो CNG वाली है। और अच्छी बात ये भी है कि यहाँ पे दो वाइपर और इसकी जो वॉशर है यहीं पे आपको मिलती है, ये भी आपको यहाँ पे ट्विन दी जाती है। अब चलेंगे भाई गाड़ी के साइड के प्रोफाइल में। तो भाई एक चीज़ काफ़ी अच्छी बात है कि wagon r हमेशा अपडेट होने के साथ इसकी जो लेंथ है, विड्थ है, हाइट हमेशा बढ़ा हुआ है, तो भाई बड़े लोग भी यहाँ पे कंफर्टेबल होकर बैठ पाएंगे। तो साइड से सबसे पहले बात करेंगे गाड़ी की डायमेंशन की, जहाँ पे लेंथ, विड्थ, हाइट, साथ में गाड़ी की व्हील बेस आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm के साथ मिलती है, तो गाड़ी के कंडीशन के अनुसार इसकी ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे अच्छी होती है। अब गाड़ी की डोर हैंडल्स या ORVM की बात करेंगे तो ये बॉडी कलर के साथ है। ORVM के अंदर के मिरर को एडजस्ट करनी है तो यहाँ पे बटन्स के थ्रू कर पाएंगे। हालांकि ORVM को फोल्ड आपको मैनुअली रूप से करनी पड़ती है। गाड़ी को अगर की के थ्रू, चाबी के थ्रू लॉक अनलॉक करनी है तो यहाँ से आप कर पाएंगे। साथ में अच्छी बात यह है कि यहाँ पे कीलेस एंट्री वाली आपको चाबी दो मिलती है, जहाँ पे गाड़ी को लॉक अनलॉक आप कर पाएंगे। और यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है कि जब भी आप गाड़ी को लॉक करोगे तो कुछ इस टाइप की आपको बीप की साउंड आने वाली है, और जब अनलॉक करोगे तो इस टाइप की आपको 2 टाइम आपको मिलती है, ताकि ये कंफर्म हो सके कि आपकी गाड़ी लॉक हुई है या अनलॉक हुई है। हालांकि इसकी जो टर्न इंडिकेटर है वो फ्रंट के फेंडर में यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। अब जैसे गाड़ी के टायर के प्रोफाइल में आओगे तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको शॉकिंग लग सकता है कि यहाँ पे भाई VXI में अलॉय व्हील नहीं मिलती है, ये एसेसरीज की पार्ट है जिसे आप बाद में लगा सकते हैं। एंड में मैं इसकी प्राइस भी आपको क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले ये MRF की यहाँ पे आपको कंपनी फिटेड टायर मिलने वाली है, जिसकी प्रोफाइल 165/70 R14 की होने वाली है। ये जो अलॉय व्हील है ये एसेसरीज की पार्ट है, कंपनी से आपको नहीं मिलती है। साथ में फ्रंट में डिस्क और पीछे यहाँ पे ड्रम ब्रेक होने वाली है। तो भाई VXI अगर आप लेना चाह रहे हैं एक वैल्यू फॉर मनी के साथ, जहाँ पे आपको माइलेज भी काफ़ी अच्छी मिले और गाड़ी के लुक को भी इनहेंस करना है, सेफ्टी को भी इनहेंस करना है, तो फॉग लैम्प और यहाँ पे अलॉय व्हील आप इसे एसेसरीज में इंक्लूड करवा लेना। अब चलेंगे गाड़ी के रूफ टॉप में, तो यहाँ पे सबसे पहले ब्लैक कलर के साथ इसकी एक बीट होने वाली है। साथ में इसकी रूफ टॉप की डिजाइनिंग देखो यार, काफ़ी अच्छी मिलने वाली है और रेगुलर वायर के साथ इसकी एंटीना यहाँ पे मिलती है। अब करेंगे गाड़ी के फ्यूल लिड को ओपन, तो यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूँ कि CNG जो फुलफिल करवानी है यहाँ पे करवानी है, जो कि 60 लीटर के साथ आने वाली है। इसे KG में अगर आप देखोगे तो वही 8 से 10 KG यहाँ पे फुलफिल होने वाली है। पेट्रोल जो है वो 32 लीटर के साथ यहाँ पे आपको आने वाली है। और सबसे अच्छी बात की यहाँ पे up to E20 petrol only आप रीड कर पा रहे होंगे। तो अब जो है पेट्रोल में इथेनॉल की जो मात्रा है वो 20% के साथ है, तो यहाँ पे गाड़ी की जो माइलेज है वो भी आपको यहाँ पे बढ़ी हुई मिलेगी, जो कि एंड में मैं आपको क्लियर करके बताऊंगा। साथ में एक सेफ्टी यहाँ पे बटन्स मिलने वाली है। सपोज that कि आप गाड़ी के फ्यूल लिड को ओपन करते हैं और आपकी गाड़ी की इंजन स्टार्ट है, और जैसे भाई आप ओपन करोगे ना तो ऑटोमेटिक आपकी गाड़ी की इंजन ऑफ हो जाती है। सेफ्टी के तौर पे फ्यूल डलवाने के टाइम पे इंजन का ऑफ होना काफ़ी अच्छी बात है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि यहाँ पे कंपनी के साइड से प्रोवाइड करवाई गई है। अब आ चुकी है गाड़ी के बैक के प्रोफाइल में, तो एक बार आप इसकी बैक लुक देखो यार, ये भी प्रॉपर आपको मिलती है।
हालांकि इस वेरिएंट में वाइपर डिफॉगर आपको नहीं मिलती है, लेकिन नीचे कंपनी की लोगो। और अच्छी बात यह भी है कि wagon r की कोई भी वेरिएंट लो तो पीछे जो यहाँ पे ब्रांडिंग wagon r की होती है वो क्रोम के साथ होने वाली है। नीचे आपको रेगुलर लाइट मिलती है। इस वेरिएंट में कैमरा आपको नहीं दी जाती है, लेकिन दो पार्किंग सेंसर यहाँ पे प्रॉपर देखने को मिलती है। साथ में गाड़ी की रिफ्लेक्टर और इसकी एग्जॉस्ट और गाड़ी को इमरजेंसी केसेस पे अगर पीछे से भी टो करना है तो यहाँ पे आपको टोइंग हुक भी मिलती है। पीछे की जो स्कीट प्लेट है वो बॉडी कलर के साथ रखी गई है। और अप साइड में हाई माउंट स्टॉप लैम्प जो कि रेगुलर बल्ब के साथ और पीछे भी CNG के स्टिकर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। अब करते हैं गाड़ी के बूट को ओपन, तो एक रिक्वेस्ट सेंसर मिलने वाली है जिसके थ्रू आप इसे ओपन कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे देखो यार, ये पूरी तरह से ब्लैक कलर के साथ कवरिंग की गई है। अब आ चुके हैं गाड़ी के बूट स्पेस में, तो सबसे पहले अच्छी बात यह है कि यहाँ पे कंपनी फिटेड पार्सल ट्रे मिलती है जिसे मैंने ओपन करके साइड में रख दी है ताकि प्रॉपर आपको CNG tank होने के बाद भी यहाँ पे बूट स्पेस का पता लग सके। अब गाड़ी की स्टेपनी की बात करते हैं तो यहीं पे प्रॉपर आपको माउंटेड मिलती है जो कि MRF company की स्टील रिम ब्लैक पेंटेड के साथ आने वाली है। CNG जो टैंक है यहाँ पे आपको मिलती है जो कि आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छी यहाँ पे प्लेसिंग की गई है और प्रॉपर इसकी सारी सेफ्टी आपको मिलती है क्योंकि ये कंपनी फिटेड आपको मिलने वाली है। साथ में जो फायर बॉक्स टूल किट आपको मिलने वाली है कुछ इस टाइप की आपको मिलती है। इंश्योर करना इसे आप हमेशा अपने गाड़ी में रखना। हालांकि कंपनी फिटेड CNG में किसी प्रकार की टेंशन नहीं है, लेकिन सेफ्टी आपके हैंड में होनी चाहिए। अब देखो भाई, CNG tank होने के बाद अप साइड में कुछ इस टाइप की आपको बूट स्पेस मिलने वाली है। थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ता है, लेकिन भाई अप साइड में आपको लगेज कैरी करनी है तो यहाँ पे आप आराम से कैरी कर पाएंगे। आराम से दो ट्रॉली आप यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। अब आते हैं गाड़ी के रियर इंटीरियर में, तो ये जो ब्लैक कलर के साथ इसकी सीट कवर देख पा रहे हैं ये कस्टमर ने लगाई हुई है, तो ये एसेसरीज की पार्ट होने वाली है। तो इसकी जो रियर इंटीरियर है कुछ इस टाइप की आपको मिलती है जो आप डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे दोनों जो हेडरेस्ट है वो आपको प्रॉपर मिलती है, हालांकि यहाँ पे फिक्स दी जाती है। साथ में यहाँ पे जो सीट होने वाली है वो 60-40 फोल्डेबल आपको मिलती है। इसके साथ बीच में जो बैठेंगे उनके लिए 2 पॉइंट वाली सीट बेल्ट। और गाड़ी की थाई सपोर्ट की बात करते हैं तो गाड़ी की लेंथ के अनुसार ये भी कंफर्टेबल आपको होने वाली है। अब बात करेंगे गाड़ी की लेग स्पेस की, तो ये भी आपको प्रॉपर मिलती है, बड़े लोग कंफर्टेबल होकर बैठ पाएंगे। और गाड़ी की रियर डोर्स के ट्रिम्स की बात करेंगे तो ये भी ऑल ब्लैक कलर के साथ होने वाली है। अच्छी बात, पीछे किया कोइन कैरी करनी है, पीछे पावर विंडोज और इसकी जो नॉब है वो सिल्वर के साथ होने वाली है। नीचे आपको बोतल होल्डर और पीछे आपको स्पीकर्स देखने को नहीं मिलती है। अब आ चुके हैं गाड़ी के फ्रंट के इंटीरियर में, तो एक बार आप इसके इंटीरियर देखो यार, काफी अच्छी डुअल टोन के साथ आपको मिलने वाली है, जो चीज मैं आपको आगे कवर करूंगा। सबसे पहले चलेंगे गाड़ी के ड्राइवर्स डोर में, तो यहाँ पे देखो यार चारों पावर विंडोज होने वाली है ड्राइवर के साइड। ऑटो पावर विंडोज को लॉक करनी है, सेंटर लॉकिंग।
और बाहर के ORVM के अंदर के मिरर को एडजस्ट करनी है तो सारी चीज़ आप यहाँ से कर पाएंगे। और जैसे नीचे आएंगे तो 1 लीटर का बोतल होल्डर, साथ में मैगजीन होल्डर। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम है तो फ्रंट के दोनों के डोर्स में यहाँ पे स्पीकर्स मिलने वाली है। अब चलते हैं गाड़ी के ड्राइवर सीट में, तो इसकी जो सीट है वो काफ़ी अच्छी होने वाली है। दोनों जो हेडरेस्ट है ये आपको फिक्स के साथ मिलती है। और इसकी बात करेंगे भाई शोल्डर सपोर्ट की, तो ये प्रॉपर आपको हक करके रखने वाली है। दोनों सीट को आगे पीछे या रिक्लाइन करनी है तो ईजी वे में आप यहाँ पे कर पाओगे। हालांकि ये चीज़ आपको मिसिंग है कि wagon r के किसी भी वेरिएंट में सीट हाइट एडजस्टेबल आपको नहीं देखने को मिलती है। अब चलते हैं गाड़ी के ड्राइविंग स्टीयरिंग में, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी सिल्वर की डिजाइनिंग होने वाली है। बीच में कंपनी की लोगो आप देख पा रहे हैं, 3 स्पोक के साथ ये होती है। और ये जो स्टीयरिंग है यहाँ पे आपको टिल्ट मिलती है, राइट साइड में लाइटिंग की नॉब और यहाँ पे लेफ्ट साइड में वाइपर की नॉब इसकी मिलती है। गाड़ी की जो चाबी की प्लेसिंग है यहाँ पे आपको राइट साइड में करनी है। और राइट साइड के डैशबोर्ड में जैसे आओगे तो AC vent आपको राउंड शेप में मिलने वाली है। Then नीचे एक बटन्स मिलती है जहाँ पे CNG to petrol, petrol to CNG move on कर सकते हैं। ये जो फॉग लैम्प है ये एसेसरीज की पार्ट है, तो यहाँ पे बटन्स भी एसेसरीज में लगाई गई है। ट्रैक्शन कंट्रोल, लाइट लेवलिंग की स्विचेस यहाँ पे कंपनी फिटेड से मिलती है। गाड़ी के बॉनेट को ओपन करना है तो नीचे इस लीवर को अगर आप अपने साइड खींचोगे तो आपको यहाँ पे गाड़ी की बॉनेट ओपन हुआ सुनाई देगा। साथ में इसकी जो तीनों लीवर है पूरी तरह से रबर कवर होती है और एक छोटा सा फुटरेस्ट है जहाँ पे पैर आप अपना रिलैक्स कर पाएंगे। गाड़ी के डैशबोर्ड में आओगे तो भाई ये काफ़ी अच्छी प्रीमियम वाली डैशबोर्ड आपको मिलने वाली है। Then नीचे आओगे तो इसकी ग्लो बॉक्स की स्पेस भी प्रॉपर रखी गई है, बड़ी चीज़ें आप यहाँ पे आराम से कैरी कर पाओगे। आप गाड़ी के म्यूजिक सिस्टम में आओगे तो भाई यहाँ पे आपको manually operated music system 2 speakers के साथ मिलने वाली है, जहाँ पे FM और ब्लूटूथ की सारी कनेक्टिविटी होने वाली है। साथ में USB port डालनी है, ऑक्स पोर्ट डालनी है, यहाँ से आप डाल के इसे ऑपरेट कर सकते हैं। इसकी सारी नॉब और इसकी बटन्स आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। हैजार्ड लाइट की बटन, साथ में मैनुअल क्लाइमेट कंट्रोल जिसकी सारी नॉब। Then नीचे जैसे आओगे तो 12 वोल्ट की रेगुलर चार्जर फोन यहाँ पे आप कैरी कर पाएंगे। और जैसे गाड़ी के गियर्स में आएंगे तो 5 गियर विथ एक रिवर्स के साथ पूरी तरह से यहाँ पे लेदर कवर होती है। यहाँ पे आपको हाफ लीटर की बोतल कैरी करनी है, साथ में की कैरी करनी है तो आप कैरी कर सकते हैं। और इसकी हैंड ब्रेक की जो ग्रिपिंग है ये प्रॉपर रखी गई है। अब चलते हैं भाई गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, तो यहाँ पे एनालॉग के साथ इसकी स्पीडोमीटर मिलने वाली है। बीच में आपको डिस्प्ले मिलती है जहाँ पे ज़रूरत की सारी चीज़। सबसे पहले राइट साइड में देखो भाई, अभी गाड़ी की डोर्स ओपन है, साथ में मैंने सीट बेल्ट नहीं लगाई है। लेफ्ट साइड में नीचे देखोगे तो गाड़ी की फ्यूल लो है, उसकी वार्निंग यहाँ पे मिलने वाली है। बीच की जो डिस्प्ले है सबसे पहले टाइमिंग, नीचे गाड़ी कितनी चली है वो आप देख सकते हैं। इसके साथ लेफ्ट साइड में गाड़ी में पेट्रोल कितनी है, राइट साइड में CNG कितनी है वो आप देख सकते हैं। और अभी जो गाड़ी है वो CNG से चल रही है, जिसे मुझे कन्वर्ट करनी है तो यहाँ पे एक बटन्स मिलने वाली है जिसे अगर मुझे एक बार प्रेस करना होगा तो ये पेट्रोल में चली जाती है और फिर से जब एक बार प्रेस करेंगे तो ये CNG में जाएगी।
और जब भी पेट्रोल टू CNG जाएगी तो पीछे CNG tank में कुछ बीप की आवाज़ आएगी, कुछ टिक की आवाज़ आएगी, ताकि ये आप कंफर्म हो सके कि अभी जो गाड़ी है वो पेट्रोल टू CNG shift हो चुकी है। साथ में राइट साइड में एक नॉब मिलने वाली है जहाँ पे trip A, trip B, auto आप यहाँ पे देख पाएंगे। रियल टाइम माइलेज देख सकते हैं, गाड़ी एवरेज क्या दे रही है, रेंज क्या चलने वाली है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे मिलती है। तो भाई इस छोटी गाड़ी में ज़रूरत की सारी चीज़ यहाँ पे दी जाती है। अब ऊपर में आते हैं तो यहाँ पे फिक्स हैंडल ग्रिप्स, साथ में इधर आओगे तो भाई वैनिटी मिरर आपको मिलने वाली है, एक रेगुलर लाइट होने वाली है डे नाइट के साथ, IRVM होती है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साथ में यहाँ पे कार्ड होल्डर भी है, भाई कार्ड वगैरह कैरी करनी है तो आप कर पाएंगे। और VXI के साथ जाओगे तो दो एयरबैग्स मिलती है, सबसे पहले को ड्राइवर के साइड में और दूसरा ड्राइवर के साइड में मिलती है स्टीयरिंग्स में, जहाँ पे SRS airbag आप रीड कर पा रहे होंगे। अब आ चुके गाड़ी के इंजन के प्रोफाइल में, तो सबसे पहले बात करते हैं भाई इस गाड़ी के इंजन की, जो कि 1 लीटर 1000 सीसी के साथ आने वाली है। ये जो इंजन है वो 3 सिलेंडर के साथ है। हालांकि 1 लीटर 1000 सीसी के साथ ये जो इंजन मिलती है तो यहाँ पे पेट्रोल में जो माइलेज है वो 1200 सीसी के कंपैरिजन में बेहतरीन मिलती है। साथ में CNG की तो माइलेज और भी होने वाली है। तो अगर आप इस गाड़ी को पेट्रोल में ड्राइव करोगे तो पेट्रोल में जो इसकी पावर और टॉर्क होने वाली है वो डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे। और इस गाड़ी को जैसे आप CNG में चलाते हो तो CNG में जो पावर टॉर्क आपको मिलने वाली है वो भी चीज़ डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे। और इसकी इंजन की सारी प्रोफाइल ये भी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। साथ में इस गाड़ी को लेते हैं तो कंपनी के साइड से जो वारंटी मिलने वाली है वो 2 साल या 40,000 किलोमीटर की कवरेज होती है। वारंटी को एक्सटेंड करनी है तो टोटल 5 साल या फिर 1 लाख किलोमीटर तक आप इसे एक्सटेंड कर सकते हैं। अब बात करते हैं गाड़ी की सेफ्टी की, तो यहाँ पे ABS, EBD, CSC, साथ में फ्रंट मेडल्स के पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलने वाली है। बैक प्रोफाइल में जाओगे तो 2 पार्किंग सेंसर होने वाली है, 2 एयरबैग्स आपको मिलती है। साथ में ये जो गाड़ी है वो सुजुकी हाईटेक प्लेटफॉर्म में आपको मिलने वाली है। तो ओवरऑल बेसिक लेवल के सारी सेफ्टी फीचर्स यहाँ पे कंपनी से प्रोवाइड करवाई जाती है। अब चलते हैं बात कर लेते हैं गाड़ी की माइलेज की, जो कि यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाली है, क्योंकि भाई wagon r लोगे VXI के साथ, वो भी CNG के साथ, तो यहाँ पे माइलेज आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखने वाली है। तो भाई CNG के साथ यहाँ पे जो माइलेज मिलने वाली है वो 34 के आसपास मिलती है। और इसे जब पेट्रोल में ड्राइव करोगे तो कंपनी जो क्लेम करती है वो 24 के आसपास करती है। तो भाई पेट्रोल के कंपैरिजन में यहाँ पे CNG में 10 किलोमीटर आपको एक्स्ट्रा माइलेज मिलती है। तो भाई आप एक ऐसी गाड़ी देख रहे हैं जहाँ पे आपकी फैमिली की 5 पर्सन आराम से कंफर्टेबल होकर बैठ पाए और वहाँ पे उस गाड़ी में ज़रूरत की सारी चीज़ भी मिल जाए और माइलेज भी बेहतरीन मिले, तो आप इस गाड़ी को ले सकते हैं, जहाँ पे आपको ओवरऑल सारी चीज़ कंपनी से प्रोवाइड करवाई गई है। अब चलते हैं बात कर लेते हैं इस गाड़ी के प्राइस की। तो VXI CNG के साथ जाओगे तो इसकी जो एक्स शोरूम पड़ने वाली है वो 6,90,000 के आसपास पड़ती है। और इसे हजारीबाग अरीना शोरूम से लोगे जो कि झारखंड में अवेलेबल है, तो यहाँ पे जो इसकी ऑन रोड पड़ने वाली है वो 7,93-94 हज़ार के आसपास पड़ती है।
इस ऑन रोड के प्राइस में 4000 की एसेसरीज भी इंक्लूड है, जिसे आप अपने चॉइस के अनुसार ले सकते हैं। Then बात करते हैं गाड़ी की फॉग लैम्प की, तो इस प्राइस में आपको मिलने वाली है और अलॉय व्हील की जो प्राइस है वो कंपनी की ये आपको होती है। हालांकि जो इसमें डिस्काउंट है वो कंपनी के साइड से आप देख लेना, लेकिन मैंने आपका प्राइस क्लियर कर दिया। तो ये रहा इस गाड़ी के सारी फीचर्स, जहाँ पे मैंने साइड बाय साइड सब कुछ कवर करके बताया। तो भाई अगर wagon r लेने का प्लान कर रहे हैं वैल्यू फॉर मनी के साथ, जहाँ पे माइलेज भी काफ़ी अच्छी मिले, तो भाई VXI CNG को आप उठा लो। पेट्रोल में भी काफ़ी अच्छी माइलेज मिलने वाली है, 1200 सीसी के कंपैरिजन में माइलेज तो अच्छी मिलती है, साथ में CNG की भी जो परफॉर्मेंस है ये भी यहाँ पे आपको बेहतरीन होने वाली है। तो करते हैं दोस्तों वीडियो को यहीं पे एंड। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।